नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सिनेरियो मैनेजर के बारे में सिनेरियो मैनेजर वैसे तो बहुत ही छोटा सा फंक्शन होता है MS Excel का लेकिन ये बहुत ही बड़े काम करता है बैसेकली सिनेरियो मैनेजर वो कमपनिया यूज करती है जो प्रोड़क्ट का मैनिफेक्टरिंग करती है या उसका प्रोड़क्शन करती है तो अब हम लोग अपनी जो टोटल सेल का प्राइस है या अपने बॉक्स के ओपर या जो भी हम मैनिफेक्टरिंग कर रहे हैं उस आइटम की उस आइटम के बॉक्स के ओपर ऐसा कौन सा रेट प्रिंट करें या तो प्राइस बढ़े या गटे इससे हमारे सेल प्राइस के कोई भी इफेक्ट ना पड़े आप देखेंगे जो भी आइटम का प्राइस किसी भी आइटम के ओपर अगर कोई प्राइस प्रिंट होता है तो वो कभी गटता बढ़ता नहीं है बेसक उसके रो मेटरियल का रेट यहाँ पर बढ़े और गटे लेकिन उसका जो एक्शल प प्राइस को यहाँ पर डिफाइन करेंगे कि हमारा सेल प्राइस क्या होना चाहिए आप देखेंगे हमने सभी रो मेटरल को प्लस किया हुआ है यानि इसके जितने भी आवाउंट्स है उसको हमने यहाँ पर प्लस किया हुआ है तो इसका जो टोटल कॉस्ट आ रही है हमारी वो 12,500 की आ रही है यानि मान लिजए हमें एक CPU मैनिफेक्चर कर रहे हैं उस मैनिफेक्चरिंग के अंदर हमारी जो कॉस्टिंग आ रही है वो कॉस्टिंग अगर हम उसे इंक्लूड करते हैं तो वो 12,500 रुपे की कॉस्टिंग आ रही है जिसके ओपर हमने 10% का profit अपना add किया हुआ है 1250 रुपे इसका जो total amount बन गया वो 13,750 रुपे बन गया अब हम इसे किस rate में sale करें जिससे future में हमें कभी loss नहीं होगा तो ये चीज़ आप किस तरह से कर सकते हैं मैं इसकी complete video आपको बताने वाला हूँ तो बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं आपको करना कहा है simple सबसे पहले आपको एक table create कर लेनी है जो भी manufacturing आप कर रहे है जिस भी item की manufacturing कर रहे है उस raw material को यहाँ पर लिख लेना है और उसके prices लिख लेना है और उसका total यहाँ पर amount आपको लिख ले रहा है अब यहाँ पर आप देखेंगे 10% profit भी add किया हुआ है इस rate के ऊपर और उसके बाद हमने total price किया हुआ है और अब हमें निकालना है sale price तो इसके लिए सबसे पहले हमें बनानी होगी scenario तो scenario बनानी के लिए हमें करना क्या होगा इस सभी item को select करना होगा select करने के बाद आपको जाना होगा data tab के अंदर और data type के अंदर जाने के बाद यहां से आपको जाना होगा what if analysis के अंदर आप यहां पर देखेंगे आपके सामने को option आजाएगा what if analysis आपको यहां पर click करना होगा इस पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने को option आजाएगा scenario manager का तो इस वाले option पर आपको click कर देना है scenario manager पर जब आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open होगा इस तरीके से और इस dialogue box के अंदर आपको select करना है add यानि हम सबसे पहले minimum cost को add करेंगे और उसके बाद maximum cost को add करेंगे और उसके बाद दोनों का comparison करेंगे तो सबसे पहले हम लोग इस add पर click कर लेते है click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box और open हो जाएगा इस तरीके से तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपना scenario का नाम दे देना है जैसे मैं यहाँ पर दे देता हूँ minimum price और इसके बाद यहाँ पर मैं इसे कर दूँगा okay करने की बाद आप देखेंगे आपके सामने फिर से एक dialogue box उपन हो जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने sell address और amount यहाँ पर show हो गया अब इसके इंदरा में करना क्या है मालीजे future में जो अभी हमें आइटम 1250 रुपे का मिल रहा है यह 1250 से घट करके मालीजे 12 रुपे हो सकता है यानि इतना तो हम अंदाजा लगा ही सकते हैं कि किस चीज़ की value कितनी जादा कम हो सकती है तो उस अंदाज है कि इसाफ से हम यहाँ पर अपने rate को define कर लेंगे तो चलिए इस rate को define कर लेते हैं हम यहाँ पर type कर लेते हैं 1250 की जगा 1200 रुपे और इसके बाद यहाँ पर 3000 की जगा हम दे देते हैं इसको 2800 और इसके बाद यहां पर आप देखेंगे 550 रुपीज है तो इसको हम दे देदे 500 रुपीज और यहां पर इसे दे देते हैं हम लोग 3200 रुपे और यहां पर दे देते हैं हम लोग इसे 900 रुपे यालि यह हमारी minimum value थी minimum value को हम यहां पर क्या करेंगे add करा देंगे यहां पर आ मैक्सिमम, प्राइस, इसके बाद आपको okay करना होगा, okay करने के बाद फिर से उसी तरीके का sell address आजाएगा आपके सामने, तो यहाँ पर maximum cost लिख देते हैं, कि future में हमारी ये value कितनी जादा improve हो सकती है, तो इतना तो अंदाज़ा हम इसमें भी लगा सकते हैं, कि यहाँ से जादा highest नहीं हो सकती, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी उसी तरीके से value फुट कर लेंगे, यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं, माली जे, 1350 रुपे, यहाँ पर 3000 है तो इसको हमने ले लिया, 3200 रुपे, यहाँ पर हमारा 550 है तो इसको हमने ले लिया, 600 रुपीज, यह जैसे आप OK पर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे, आपके सामने minimum और maximum जो हमने अभी scenario set किया था, वो यहाँ पर show up हो गया, अब आपको जाना कहा है, अब आपको सीधे चले जाना है, यहाँ पर summary वाले option पर, इस summary पर जैसे आपके सामने एक option और open हो जाएगा, यहाँ पर आ आपको scenario सिर्फ summary चाहिए, तो यहाँ पर हम summary को select करके OK करेंगे, तो फिलाल हमें summary चाहिए, हम summary देखना चाहते है, यहाँ पर हम summary को select करेंगे, और यहाँ पर हम इसे कर देंगे, लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान डखना होगा, जब आप इसे OK करेंगे, तो यहाँ पर यह जो at 7 value आ रही है यहाँ पर आपका यह total का address होना चाहिए यहाँ पर यह जो total amount हमने लिया हुआ है यह cell address यहाँ पर होना चाहिए तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम simply एक बार click कर देते हैं इसने उसका cell address यहाँ पर ले लिया और इसे हम कर देंगे OK OK करने के बाद आप देखेंगे हमारी scenario यहाँ पर तयार हो चुकी है मैं इसको थोड़ा सा zoom करके आपको दिखा देता हूँ आप देखेंगे यहाँ पर हमारी current value है वो यहाँ पर आ गई 12500 रुपे minimum price यानि कल को अगर यह rate गटेगा तो 12100 रुपे तक जाकर के गिरेगा और कल को अगर हद से हद rate यह बढ़ेगा तो 13000 रुपे पर जाकर के गिरेगा तो 13000 रुपे हमारा last maximum rate होगा इस maximum rate के ऊपर हम लोग अपना 10% का profit एड़ करेंगे और उसके बाद जाकर के हम अपने price को print कर सकते हैं तो हम पहली वाली sheet पर चले जाते हैं वापस और यहाँ पर जान आपकी cost आ गई profit की आपका जो भी price है यानी 13000 रुपे को अपर हम क्या करेंगे is equal to 13000 रुपे में हम plus कर देंगे इस profit को तो हमारी जो value आएगी वो 14300 रुपे यानी 14300 रुपे हम यहाँ पर rate को print कर सकते हैं तो यही था हमारा scenario manager अब मैं आपको चीज और दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे जब भी हम scenario की summary देखेंगे तो यहाँ पर हमारे sales के addresses शो हो रहे हैं जो कि hashtag में हमारे शो हो रहे हैं अब यहाँ पर अगर हमें हमें items का name चाहिए मैं चाहता हूँ यहाँ पर जो names है items के वह items के name यहाँ पर show हो जाये तो इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको sheet 1 पर जाना होगा और यहाँ पर आपको ध्यान पखना होगा यह जो price list है इन सभी का आपको criteria name change करना होगा यानि यहाँ पर जैसे हमने click किया तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो cell का address है वो D7 है तो D7 की जगा हम लोग को करना क्या है D7 की जगा हम लोग को रखते हैं यहाँ पर cabinet यानि हम D7 की जगा क्या रखेंगे यहाँ पर cabinet इस cell की address को वो automatic cabinet समझेगा और वहाँ पर हमारे सामने summary के अंदर cabinet show हो जाएगा तो चलिए इसको मैं एक बार practically यूज करके आपको दिखा देता हूँ तो इसके लिए आपको करना क्या है simply इस cell पे click करके रखना है आपको यानि 1200 जिसमें आपका amount है 1250 का इसको हमने click करके रखना है और यहाँ पर हम इसके cell address को नाम दे देना है cabinet और फिर प्रेस करना है आपको एंटर एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको इसको नाम दे देना है CPU एंटर प्रेस करना है और इसके बाद यहाँ पर इसको नाम दे देना है SMPS एंटर प्रेस करना है और इसके बाद यहाँ पर इसको नाम दे देना है motherboard और इसके बाद यहाँ पर इसको clicking करके नम दे देंगे हम लोग RAM और यहाँ पर हम इसका नम देता है HDD यानि Ardixchuss ट्राईब तो इसके complete होने के बाद अब हम इमें करना क्या है, फिर से हमें सिनेरियो तयार करना है को तो इम फिर से सिनेरियो तयार करके देधंग मैं गया है, simple cell के address को select करके रखना है, data tab के अंदर जाना है, data tab के अंदर जाने के बाद आपको वापस से, what if analysis में जाना है, यहां से आपको scenario manager को फिर से select करना है, और select करने के बाद, same उसी तरीके से हम लोग cost इसको add करेंगे, तो यहां पर हम लोग ले लेते हैं, माली जे पहले हम हम यहां से delete कर देते हैं, delete करने के बाद फिर से हम एक ंई sheet तियार कर रहे हैं, तो यहां पर हम एड़ करेंगे, यापर हम ने दे दिया minimum cost, क्या होगी इसकी, हम ने इसको ok किया, ok करने के बाद, यहां पर हम दे दे दे, जैसे minimum cost हमारी क्या थी, आप अपने हिसाब से जो भी वैलू टाइप करना चाहिए जैसे मैंने बताया था आपको आप टाइप कर सकते हैं तो मैंने minimum cost दे दिया इसका 1200 रुपीज और यहां पर हमने दे दिया और इसके बाद हम ले लेते हैं यहाँ पर 32 रुपे और यहाँ पर ले लेते हैं हम लोग 600 रुपे यहाँ पर ले लेते हैं हम लोग 33 रुपे यहाँ पर ले लेते हैं हम लोग 1000 रुपे यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर minimum cost और maximum cost दोनों यहाँ पर show हो गई अब आपको simply करना त्यार हो चुकी है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके sell का नाम भी यहां change हो चुका है याँ आपके sell का जो नाम था वो हट करके यहाँ पर जो आपने item का name दिया था वो item name यहाँ पर show हो चुका है उसी हिसाब से आपकी current value यहाँ पर शो हो गई, minimum cost यहाँ पर शो हो गई और maximum cost यहाँ पर शो हो गई तो इसी को कहा जाता है scenario manager MS Excel में गोलसिक का जो feature है वो बहुत ही बैतरीन feature है जिसका use किया जाता है किसी भी target को complete करने के लिए जैसे example के लिए आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ data लिया हुआ है जिसके इंदर हमने कुछ price list को add किया हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे plastic का जो price है 1000 है power का जो price है वो 500 है PVC का price हमने mention नहीं किया हुआ है labor का charges हमने 400 mention किया हुआ है इन सभी को जब हम total करेंगे तो यहाँ पर जो हमारा answer आएगा वो 1900 रुपेगा इस पर हमने sum का formula यूज किया हुआ है अब मेरा जो target है वो target है 25 रुपेगा यानि मैं चाहता हूँ यहाँ पर जो total amount आना चाहिए यहाँ पर जो प्राइस होगा वो क्या होगा यानि हमें target पता है कि इस पर क्या answer आना चाहिए तो PVC pipe का जो price है वो क्या होना चाहिए तो इसके लिए हम लोग use करेंगे गोलसिक का तो गोलसिक के लिए हमें करना क्या है सबसे पहले total value को select करके रखना है और इसके बाद हमें जाना है data type के अंदर data type के अंदर आपको जाना है what if analysis और यहाँ पर आपको जाना है goal seek option के उपर goal seek option पर जैसी आप click करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो set cell value है वो यहाँ पर select हो चुकी है to value यानि आपको कौन सी value चाहिए कितनी value चाहिए वो यहाँ पर आपकोना target बता दीजिए तो हमने ले लिया target 25 रुपे 25 रुपे target लेने के बाद यहाँ पर हमने ले लिया by changing cell यानि by changing cell क्या होना चाहिए तो हमने यहाँ पर changing cell ले लिया PVC pipe का यानि यहाँ पर जो भी value है वो input हो जाए और यहाँ पर हमारा जो data है वो 25 रुपे शो हो जाना चाहिए जैसे हम यहाँ पर ok पर press करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी value 600 add हो चुकी है और यहाँ पर हमारा जो target था वो complete हो चुका है इसी तरीके से अगर आप इस target को change करना चाहते है जैसे मालीजे मैं यहाँ पर target अपना रखना चाहता हूँ 1800 रुपे जिस तरीके से हमने यहाँ पर plus किया था उसी तरीके से यहाँ पर data हमारा minus भी हो जाएगा तो इसके लिए क्या करना है आपको सेम उसी तरीके से total को select करके रखना है what if analysis के अंदर जाना है यहाँ से आपको goal 6 select करना है total value आपको select करनी है to value के अंदर हम value अपनी डाल देते हैं कि हमें कितनी value चाहिए तो हम देते थे यहाँ पर 1800 उसके बाद by changing cell हमारा क्या होना चाहिए मालीजे हम plastic में change करना चाहते हैं प्लास्टिक को हमने select किया और जैसे हम यहाँ पर ok प्रेस करेंगे तो यहाँ पर value हमारी decrease हो जाएगी और हमारा जो answer था वो यहाँ पर manage हो जाएगा तो इस तरीके से आप goal 6 option का use कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो है data table का तो data table के लिए आपको करना का है simple एक blank sheet पर चले जाना है और यहाँ पर आप अपनी table create कर सकते हैं सबसे पहले हम लोग लिखते हैं 1, 1, 1 तीन बार आपको 1 लिखना है और तीसरे वाले 1 से आपको नीचे की तरफ draw कर देना है यानि drag कर देना है data को और यहाँ पर इस option पर click करके fill series पर click कर देना है यहाँ पर आपको जो value रखनी है वो 10 तक रखनी है 11.com delete कर देते हैं इसके बाद आपको इस वाले 1 को यानि तीसरे वाले 1 को फिर से select करना है और यहाँ से आप इसे जितना ले जाना चाहें उतना ले जा सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर इसको भी fill series कर देना है यानि जितनी आप table बनाना चाहते हैं उतना आप इसे drag कर सकते हैं drag करने के बाद आपको क्या करना है इस तीसरे वाले 1 पर click करना है simply और is equal to का use करना है is equal to use करने के बाद आपको पहले वाले 1 को select करना है और multiply करना है दूसरे वाले 1 से और इसके बाद press कर देना है enter 1 into 1 अगर हुआ तो यहाँ पर जो answer आएगा 1 ही आएगा यानि 1 into 1, 1 ही होता है और इसके बाद अब आपको क्या करना है पूरा का पूरा data इस तरीके से select कर लेना है उपर के दोनो 1 को छोड़ कर अब यह पूरा का पूरा data हमारा select हो चुका है select होने के बाद आपको फिर से जा रहा है इसी option पर यानि कि what if analysis के उपर और यहाँ पर आपको select करना है data table data table को select करने के बाद यहाँ पर आप row input cell को select करेंगे यानि पहले वाले one को select करेंगे और यहाँ पर column को select करेंगे और यहाँ पर जैसी आप यहाँ पर ok press करेंगे तो आप देखेंगे आपकी table यहाँ पर generate हो चुकी है यानि 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 यह आप जितनी जादा table बनाना चाहें उतनी table आप यहाँ पर create कर सकते हैं इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं data table का इसके बाद का जो हमारा next option है वो है forecast sheet forecast sheet का जो use किया जाता है किसी भी data के future को पता करने के लिए जैसे माल लीजिए हमारे पास कुछ database है जिसमें हमने कुछ monthly sales को define किया हुआ है जैसे January की अगर हम sale देखे तो January की हमारी sale है February की sale है, March की sale है इस तरीके से हमने sales define की हुई है यहाँ पर 6 July की जो हमारी sale है वो नहीं है उसका data हमारे पास नहीं है इसी तरीके से आगे का जो data है वो भी हमारे पास नहीं है यानि माल लीजिए यह data भी हमारे पास आया ही नहीं है यानि इस data को हमने input किया ही नहीं है या आगेगा हमारा future है अब इस future की जो sheet है वो किस तरीके से हम create करेंगे यानि हमारा future में हमें loss होगा या profit होगा या इसी जिस तरीके से हमारा ये database बना हुआ है या जिस तरीके से हमारा data loss में जा रहा है या profit में जा रहा है ये आपको एक graph बनाकर करें दे देगा जिसमें आपको पता चल जाएगा em के अगर आपकी value VRC exchange हो Gi अगर मैन्योली कि तो कितनी जाधा चल सकती है तो इसके लिए हम पूरे data को एक बार नियुद सेलेक करने के बाद हम चले जाते हैं forecast sheet के उपर, forecast sheet पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारा पूरा data यहां पर manage हो गया यानि show हो गया, यहां पर आप देखेंगे हमारा एक graph बन गया है जिसकी मतलब से हमें यह पता चल जाएगा कि हमारा जो data है वो आगे आने वाला जो future है हमारा वो सीधे जाएगा या उपर growth करेगा और उपर growth करेगा तो कितना growth कर सकता है और degrees करेगा तो कितना ज़्यादा degrees कर सकता है तो इस तरीके से आप इसकी forecast create कर सकते हैं forecast sheet create कर सकते हैं तो दोस्तों यही था हमारा forecast के सभी options अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेर जरूर कीजेगा धन्यवाद